Hello viewers, welcome to GKL classes and today we are going to learn that how to do the general planning for writing a formal letter. अगर आपको formal letter लिखनी है तो उसमें आप सबसे पहले सबसे ऊपर क्या लिखेंगे, फर्स्ट स्टेप आपका जो होगा दैट इज़ सेंडर्स एड्रेस, यानी कि जो इस लेटर को लिख रहा है उसका अपना एड्रेस जो इस लेटर को सेंड करेगा। आफ्टर दैट सेकंड होगा उसमें आप, आप डालेंगे date, like date is 9 January, uh, 2022 या जो भी डेट होगी। देन उसके बाद आपका रिसीवर्स एड्रेस आएगा, यानी कि आप जिसको लेटर ले रहे हैं, दे-, लिख के दे रहे हैं और जो ये लेटर रिसीव करेगा, जिसको ये लेटर मिलेगी उसका एड्रेस जो है लिखा जाएगा। देन सैल्यूटेशन, सैल्यूटेशन में सर मैम आप किसको, अ, जो है वो लेटर जो है वो लिख रहे हैं। After that subject of the letter and then body of the letter और you can say the content, यानी आप जिसके रिगार्डिंग भी लेटर लिख रहे हैं वो सारी डिटेल जो है यहाँ लिखेंगे कंटेंट में। उसके बाद नेक्स्ट आ गया आपका complimentary clause, like thanking you, yours obediently, yours faithfully, then name and designation और उसके बाद आपके जो है साइन होंगे। तो ये जो है ये आपका जो फॉर्मेट था ये सारा formal letters के लिए था। अब formal लेटर जो है आप लिखते किन पर्पसेस के लिए हैं? So formal letters are generally written to get our problems address. अगर आपके यहाँ कोई प्रॉब्लम है आप उसके रिगार्डिंग ये लेटर लिख रहे हैं तो वो फॉर्मल होगी। और same manner complaint against someone, आपको कोई कंप्लेंट करनी है then the letter will be formal. Making inquiries और सेंडिंग रिप्लाईज, आपको किसी चीज़ की कोई इंक्वायरी करनी है या किसी चीज़ का रिप्लाई करना है आपको। और अपील, परसुएड और इन्फॉर्म अदर्स, किसी को आप इन्फॉर्म कर रहे हैं, वार्न कर रहे हैं, एडवाइस कर रहे हैं, सजेस्ट कर रहे हैं। सेम मैनर सप्लाइंग ऑर्डरिंग और कैंसलिंग ऑर्डरिंग, अ, किसी कोई ऑर्डर दिया है आपने उसको कैंसिल करना है, ऑर्डर करना है, उसके रिगार्डिंग हो गई। एडिटर्स को आप जो है न्यूज़पेपर एडिटर्स वगैरह जो है, न्यूज़ एडिटर्स को कोई आप किसी टॉपिक के रिगार्डिंग जो है लेटर लिख रहे हैं। सेम मैनर जॉब एप्लीकेशंस हो गई on officers, departments of government और अदर ऑर्गेनाइजेशंस। तो इन सबको जो लेटर्स लिखी जाती हैं सारी जो आपकी formal letters आती हैं और इन formal letters का जो फॉर्मेट है वो बिल्कुल ऐसा ही होगा जैसे मैंने आपको ऊपर एक्सप्लेन किया है। सबसे पहले sender's address, then date, then receiver's address, salutation, subject, body of the letter और you can say contents, then complimentary clause, uh, which will be close will be that like yours, uh, faithfully, thanking you के बाद yours faithfully, name, designation and your signatures. I hope आपको formal letter का जो है फॉर्मेट जो है वो अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब इसके बाद जो है मैं आपके लिए जो है formal letters जो है, अ, नेक्स्ट वीडियो में जो है मैं डालने वाली हूँ, अपलोड करने वाली हूँ। Thank you everyone for watching.